करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कल मैं चर्चा कर रहा था, जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु, जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु ध्रुवं जन्म मृतस्य च तस्मात् परिहारार्थे न त्वं शोचितुमर्हसि। अर्जुन भगवान कह रहे हैं अर्जुन, क्योंकि जन्मे हुए की मृत्यु निश्चित है और जो मरे हुए हैं उनका जन्म निश्चित है, इससे भी तू बिना उपाय वाले, इस पर तेरा कुछ उपाय नहीं है, तो इसलिए शोक करने के योग्य नहीं है। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्त मध्यानि भारत अव्यक्त निधनान्येव तत्र का परिदेवना। और हे अर्जुन, संपूर्ण प्राणी जन्म से पहले अप्रगट थे और मरने के बाद भी अप्रगट होने वाले हैं, केवल बीच में ही प्रगट हैं। ऐसी स्थिति में क्या शोक करना। जन्म से पहले अव्यक्त थे और मृत्यु के बाद भी अव्यक्त हो जाएंगे, बीच में ही होने का स्थिति है। इसलिए भगवान कहते हैं कि इसमें शोक करने की कोई स्थिति नहीं है। अब ये सारा जगत आप देखें, व्यक्त और अव्यक्त, manifestation of divine and unmanifestation unmanifestation of divine, ये सारा दृश्य जगत जो दृष्टिगोचर है, ये परमात्मा का व्यक्त रूप है, लेकिन एक परमात्मा का अव्यक्त रूप भी है।
खलील जिब्रान ने एक कहानी लिखी कि एक बार वो एक झोपड़ी में बैठ के दिया जला के कुछ पढ़ रहा था। एक झोपड़ी में दिया जला के कुछ पढ़ रहा था तो एक पक्षी बाहर के अंधे, अंधकार से आया और उस झोपड़ी में उसने दो चार चक्कर लगाए और फिर दूसरे उस दरवाजे से बाहर जाके अनंत अंधकार में खो गया। तो खलील जिब्रान लिखता है कि ऐसे ही हमारा जीवन है। अंधेरे से वो पक्षी आया, पक्षी था पक्षी था तो अंधेरे से उजाले में प्रकाश में आया और दो चार चक्कर लगाए और फिर अज्ञात अदृश्य अंधेरे में खो गया। तो इसका अर्थ ये नहीं कि अब वो खो गया तो नष्ट हो गया, नष्ट नहीं हो गया। कुछ जो अव्यक्त था वो व्यक्त हुआ और फिर अव्यक्त हो गया। जो अव्यक्त था, जन्म से पहले अव्यक्त था, मरने के बाद भी अव्यक्त होगा, बीच में व्यक्त हुआ ऐसे ही जैसे वो पक्षी अंधेरे से आया, दो चार चक्कर लगाए झोपड़ी के अंदर और फिर अज्ञात अदृश्य अंधकार में खो जाता। तो अब नष्ट नहीं हो गया। ऐसे ही भगवान कह रहे हैं कि व्यक्त तो थोड़े समय के लिए है, अव्यक्त ज़्यादा है। अव्यक्त अनंत है, व्यक्त तो एक सीमा में है, व्यक्त तो एक सीमा में है, अव्यक्त अनंत है। आप सागर के किनारे जाएँ, लहरें तो बहुत सीमित होंगी, लेकिन जहाँ जो लहरें नहीं हैं वो अनंत है। सागर अनंत है, लेकिन लहरों की एक सीमा है। एक लहर, छोटी सी लहर बनी रही, बिगड़ गई। लहरों की एक सीमा होगी। लहरें व्यक्त हैं और सागर अव्यक्त है। अब ऐसे ही परमात्मा अव्यक्त है और ये सारी सृष्टि जो दिख रही है ये व्यक्त है, लेकिन ये व्यक्त जो सृष्टि है ये अव्यक्त परमात्मा का ही व्यक्त रूप है। अव्यक्त परमात्मा का ही व्यक्त रूप है, प्रकट रूप है, छिपे हुए परमात्मा का। जैसे सागर तो अव्यक्त है, अप्रगट है, हम जब जाते तो सागर नहीं मिलता, लहरें ही लहरें मिलती, लेकिन वो लहरें सागर का ही एक व्यक्त रूप है, प्रकट रूप है।
मैंने कल कहा था एक बीज और वृक्ष, बीज में वृक्ष अव्यक्त है, बीज में व्यक्त वृक्ष अव्यक्त है, उसकी कोई फोटो नहीं ली जा सकती, उसे चीड़ फाड़ के कहीं देखा नहीं जा सकता कहाँ इसमें पत्तियाँ हैं, कहाँ फूल हैं, कहाँ फल हैं, कुछ नहीं दिखेगा उस बीज में। लेकिन वो बीज में वृक्ष अव्यक्त है। जब उसे जमीन में दबाते हैं अंकुरित होता है और फिर वो वृक्ष की यात्रा पूरी होने लगती है। तो ऐसे ही अव्यक्त की सीमा अनंत है, व्यक्त अनंत, अव्यक्त अनंत है। व्यक्त थोड़ा से उस वही अव्यक्त थोड़े से नाम रूप में व्यक्त हो रहा है। अब अगर उस अव्यक्त को जानना हो तो कैसे जानेंगे? उस अव्यक्त को जानना हो तो कैसे जानेंगे? अब बाहर आप देखो, एक वृक्ष में अनेक अनेक पत्तियाँ हैं, अनेक अनेक पत्तियाँ हैं, एक ही डाल की पत्तियाँ अलग-अलग रंग रूप की होंगी। कुछ पुरानी पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं, कुछ नई पत्तियाँ अभी निकल रही हैं, कुछ हरी हैं। तो अब वो पत्तियाँ एक दूसरे को देख के उन्हें लगेगा कि हम अलग-अलग हैं, हम अलग-अलग हैं। एक शिशु अवस्था में है, एक जगह जवानी में है, एक पीली होके बूढ़े बुढ़ापे में पहुँच गई। लेकिन वही पत्तियाँ बाहर से तो अनेक हैं, लेकिन अंदर से एक ही शाखा से जुड़ी हुई हैं। एक ही शाखा से अंदर से वो देखें, अंदर झाँक के देखें तो सभी पत्तियाँ उसी एक शाखा से जुड़ी हुई हैं। अब वृक्ष की शाखाएँ अनेक हैं, तो वो शाखाएँ भी लगेंगी वो शाखा अलग है, ये शाखा अलग है, बाहर से अलग-अलग शाखाएँ हैं उस वृक्ष की, लेकिन वो शाखाएँ भी अंदर से झाँक के देखेंगे तो एक ही वृक्ष की शाखाएँ हैं, एक ही वृक्ष से सब जुड़ी हुई हैं। और वृक्ष भी जंग, इस जंगल में अनेक है, वृक्ष भी जंगल में अनेक हैं, वो भी सब अलग-अलग अपने को मान रहे हैं और अलग-अलग तरह के वृक्ष हैं, अलग-अलग फल देने वाले, अलग-अलग फूल देने वाले, अलग-अलग आकृति के वृक्ष हैं, वो भी सब अपने को अलग मान रहे हैं कि वो अलग है, ये अलग है। लेकिन वो भी अंतर्मुखी होके देखे, अंदर झाँक के देखेंगे तो सभी के सभी वृक्ष एक ही जमीन से जुड़े हुए हैं, सभी के सभी वृक्ष एक ही जमीन से जुड़े, जुड़े हुए हैं।
और देखो, सारी पृथ्वी तब इस ब्रह्मांड में तमाम ग्रह नक्षत्र हैं, लेकिन वो भी सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो बाहर से तो हमें अनेक दिख रहे हैं, अनेकता का भाव आएगा बाहर से, द्वैत का भाव आएगा, अनेकता का भाव आएगा बाहर से, लेकिन जैसे जैसे अंतर में उतरेंगे, अंतर्मुखी होंगे, वहाँ अद्वैत में जाएँगे, एक में जाएँगे कि सब एक ही से जुड़े हुए हैं। तो व्यक्त एक, अव्यक्त एक है और व्यक्त अनेक है। अव्यक्त एक है, जो अनमेनिफेस्टेड है, अप्रगट है, वो एक है, लेकिन उसका व्यक्तिकरण जब हो रहा है, प्रगटीकरण हो रहा है, बाहर प्रकट हो रहा है, तो अनेक अनेक नाम रूपों में हो रहा है। और वो भी मैंने कहा जो प्रकट भी हो रहा है वो कितनी देर का प्रकट है, जिसे हम प्रकट कह रहे हैं वो भी ठहरा हुआ नहीं है। एक बच्चा पैदा होता है तो बच्चे का जन्म, जन्म हुआ, फिर उसकी शिशु अवस्था, किशोर अवस्था, जवानी, बुढ़ापा, अब वो कहीं ठहरा हुआ नहीं है, वो भी सदा परिवर्तन हो रहा है। जवानी कहीं ठहरी हुई नहीं है, किशोर अवस्था कहीं ठहरा हुआ नहीं है, बुढ़ापा कहीं ठहरा हुआ नहीं है, वो भी परिवर्तित हो रहा है। जो व्यक्त है वो उसमें भी कहीं ठहराव नहीं है, रुका हुआ नहीं है, वो भी प्रवाहित है, बदल रहा है। और मौत के बाद फिर वो अव्यक्त में चला जाएगा और अव्यक्त फिर व्यक्त होगा अनेक रूपों में। तो भगवान कहते हैं ये सृष्टि पूरा का पूरा ऐसे ही है, इसलिए इसमें दुख होने का कोई कारण नहीं है। नश्चिम सोच तुम अर्हसि, इसमें तुम्हारे दुखी होने का, शोक करने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि इस पर हमारा कोई अधिकार भी नहीं है। ये सारा सृष्टि व्यक्त अव्यक्त का खेल है, ये परमात्मा की लीला है, इसलिए हम उसे कहते हैं उसकी लीला है, उसकी माया है। इसे रोकने का कोई उपाय नहीं, इसे बदलने का कोई उपाय नहीं है, और इसको जानने का भी उपाय नहीं है। अव्यक्त को नहीं जाना सकते, व्यक्त को कुछ देख जान सकते हो। परमात्मा ने कोई पेड़ पैदा कर दिया, उसको जान सकते हो, देख सकते हो, परख सकते हो, आँख से देखा जा सकता है, हाथ से छुआ जा सकता है।
जीव से स्वाद लिया जा, तो जो इंद्रियों का विषय वो हो गया जो व्यक्त है, लेकिन जो अव्यक्त है वो इंद्रियों का विषय भी नहीं है। तो भगवान कहते उसे तो सिर्फ अंतर्मुखी होके ही उससे जाना जाएगा। अगले श्लोक में कह रहे हैं कि ये आश्चर्य है, आत्मा की बात कहना, आत्मा की बात सुनना, आत्मा की बात बताना किसी को। आश्चर्यवत पश्यति कश्चिदेनम आश्चर्यवत वदति तथैव चान्या आश्चर्यवश्यन्यः शृणोति अश्रुत्य एनम वेद न चैव कश्चित्। भगवान कहते हैं कोई एक महापुरुष ही इस आत्मा को आश्चर्य की भांति देखता है और वैसे ही कोई दूसरा ही महापुरुष उस तत्व का आश्चर्य की भांति वर्णन करता है और कोई दूसरा अधिकारी पुरुष ही आश्चर्य की भांति सुनता है और कोई तो कोई कोई तो सुनकर भी इसको नहीं जानता है। ये भगवान कह रहे हैं ये सब आश्चर्य है, कोई एक आश्चर्य की भांति जानता है। अब कल जैसा मैं कह रहा जानता है, भगवान ये नहीं कह रहे मानता है, जानता है। जिसने जाना, जिसने अनुभव किया, मान्यता तो शास्त्रों में पढ़ के हो जाएगी, किसी से सुन के हो जाएगी मान्यता, हमने मान लिया आत्मा है। क्यों है? क्योंकि गीता में लिखा है, उपनिषदों में लिखा है, ऋषियों ने कहा है। तो भगवान मानने की बात नहीं करे, जानने की। मान, आज सारी दुनिया में देखो मान्यताएँ हैं सभी धर्मों के। कोई क्राइस्ट को मान रहा है तो कोई मोहम्मद को मान रहा है, कोई राम को मान रहा है, कोई कृष्ण को मान रहा, सब मानने में है। लेकिन जानने में बिरले पहुंचेंगे, जो बिरले कोई जो जानने की यात्रा पर निकलेंगे, खुद उनका अनुभव हो, खुद जाने। और भगवान कहते ये आश्चर्य है, ये आश्चर्य है कि कोई जानने की यात्रा पर निकले, खोज पे निकले। आश्चर्य वहां होता है जहां कुछ बिरले लोग मिले, इक्के दुक्के मिले। अधिक भीड़, अधिक लोगों का बहुमत उस तरफ है जो मान्यताओं में जी रहा, क्योंकि मान्यता बहुत सरल है, सहज है, उसमें कोई पीड़ा नहीं है, उसमें कोई खोज नहीं है, उसमें कोई तप नहीं है, उसमें कोई पुरुषार्थ नहीं है। लेकिन जब व्यक्ति जानने को निकलता है तो एक गहन साधना है, एक तपस्या है।
एक पुरुषार्थ जगाना होगा अपने अंदर। तो भगवान कहते हैं, ये आश्चर्य है। अब सोचो, इतिहास में इन्हें गिने नाम मिलेंगे। कोई बुद्ध का, कोई महावीर का, कोई कृष्ण का, कोई कबीर का, कोई नानक का, कोई थोड़े गिने चुने में। सारी दुनिया में इतनी आबादी है, सारी दुनिया की आज छह अरब के लगभग आबादी है, लेकिन सोचो आत्मा की खोज पर निकले हुए कितने लोग हैं? कोई है? कोई धन की खोज में है, कोई पद की खोज में है, कोई प्रतिष्ठा की खोज में है, कोई संसार की खोज में सारी दुनिया लगी हुई है। सारी दुनिया की खोज, सारी दुनिया की दौड़ भाग, पुरुषार्थ, आकांक्षा एक ही है संसार की, धन की, मान की, पद की, प्रतिष्ठा की, परिवार, सब बाहर बाहर की। आत्मा की खोजी कितने मिलेंगे? अगर आप देखो, सुबह से शाम तक आज मंदिरों में भीड़ लगी होती है। सुबह से शाम तक मंदिरों में जो भीड़ होती है, वो कोई भीड़ भगवान की भीड़ नहीं है, आत्मा की खोज की भीड़ नहीं है, वो भी सब बाजार की भीड़ है। जो बाजार में नहीं मिला वो मंदिर में जाके मांग लो, धन मांग लो, पद मांग लो, परिवार मांग लो, प्रतिष्ठा मांग लो, व्यापार मांग लो, मंदिर में। मंदिर में भी सौ में निन्यानवे पॉइंट नाइन मिलेंगे लोग मांग लेके जाते हैं, जो मांग लेके जाते हैं, कोई ना कामना लेके जाते हैं, चाह लेके जाते हैं। भगवान के पास जाते हैं, लेकिन भगवान के लिए नहीं जाते हैं। भगवान के मंदिर में भी भगवान के लिए ना जाके संसार के लिए जाते हैं। तो कोई है जो आत्मज्ञान के लिए जाता हो, जो भगवान के लिए जाता हो? इसलिए भगवान कृष्ण कह रहे हैं, ये आश्चर्य की बात है कि इस भीड़ में कोई इक्के दुक्के उस परमात्मा की खोज के लिए निकले, उसे जानने के लिए निकले, उन जिन उसकी प्यास, परमात्मा की प्यास उनके अंदर पैदा हो, ये आश्चर्य। और उस परमात्मा के लिए जो खोज में निकले, भगवान कह रहे हैं ये आश्चर्य। और जो खोज में निकलते हैं, खोज में उस परमात्मा को पाते हैं, तो उनके मन में होता है कि जो मैंने पाया मैं दूसरों को भी कुछ बताऊं, कुछ सिखाऊं, इसका स्वाद दूसरों को भी मिले, दूसरों को भी इसका स्वाद मिले।
दूसरों के जीवन में भी ये मस्ती, ये आनंद, ये उत्सव उनके जीवन में भी आए, उनके अंदर बड़ी करुणा आ जाती, बड़ा प्रेम आ जाता। भगवान बुद्ध ने जब तक नहीं पाया तो वन में रहे, छह साल बड़ी कठोर तपस्या की, और जब उस सत्य को पाया, उस परमात्मा को पाया, उस आत्मज्ञान को पाया, तो वन में न रह सके, न ठहर सके। फिर सोचा जो मैंने पाया दुनिया को भी लौटाए, दुनिया को भी बताए, दुनिया भी इसका स्वाद ले, इस आनंद को जाने, इस परमात्मा को जाने, इस आत्म सुख को जाने, इस आत्मज्ञान को जाने, तो समाज की तरफ दौड़े कि दूसरों को भी ये आनंद बांटे, दूसरों के जीवन में भी एक उत्सव आ जाए। अब जिन्होंने जाना है वो दूसरों को देना चाहते हैं, बांटना चाहते हैं, लेकिन उसका कोई ग्राहक तो हो। जो तुम देना चाहते हो उसके लिए कोई ग्राहक तो हो। जो तुम दुकान खोल रहे हैं उस दुकान पर कोई ग्राहक तो हो। इसलिए भगवान कृष्ण की ये पीड़ा है कि भगवान कृष्ण बार बार आत्मा की बात करते हैं और अर्जुन को आत्मा में कोई रुचि नहीं है। आत्मा को, अर्जुन को कोई आत्मा में रुचि नहीं है। जिस चीज की भगवान सप्लाई दे रहे हैं अर्जुन को, अर्जुन की डिमांड है ही नहीं, अर्जुन की वो मांग है ही नहीं। अर्जुन की मांग है मात्र कुछ सांत्वना की, कंसोलेशन की, कैसे इस युद्ध से बचा जाए, कैसे भागा जाए इस युद्ध से। तो अर्जुन युद्ध से भागने का कोई उपाय खोज रहा है या इस मोह की अवस्था में कृष्ण से कुछ सांत्वना खोज रहा है, लेकिन कृष्ण बार बार उसको आत्मा की बात कह रहे, बार बार आत्मा की बात कह रहे, और अर्जुन की वो मांग नहीं है, अर्जुन की वो चाह नहीं है। <coughs> कृष्ण की अपनी करुणा है कि जो मैंने पाया वो इसे भी उपलब्ध करा दे, जो सत्य मैंने जाया जाना अर्जुन भी उसे जान ले और दुख सुख से मुक्त हो जाए, भाग से भागने से मुक्त हो जाए, काम मांग से मुक्त हो जाए, चाह से मुक्त हो जाए। लेकिन अर्जुन बार बार, अर्जुन जो नहीं चाह रहा कृष्ण वो देना चाहते, वो कृष्ण की करुणा है। तो भगवान कहते हैं पहले तो बहुत आश्चर्य इस बात का है कि इसके खोजी बहुत कम मिलेंगे, इसको जानने वाले बहुत कम मिलेंगे। <coughs> ज्यादातर वही मिलेंगे जिन्होंने जाना जाना है, सिर्फ माना है, और उन मान्यताओं के पीछे भी उनके कुछ कारण हैं।
उनके कारण वही है कि उन मान्यताओं के साथ वो किताब पढ़ लिए, कुछ और पढ़ लिया, इस तरीके से थोड़ा मान्यताओं में जी रहे हैं। साधु का वेश बना लिया, तरह तरह के विज्ञापन खूब कर लिया। आजकल विज्ञापनों के माध्यम से लोगों की डिमांड बढ़ जाती है कि टीवी पे विज्ञापन आए, डिमांड बढ़े और डिमांड बढ़ेगी तो कमाई बढ़ेगी। और घुमा फिरा के उनकी सारी के सारे ये धंधे हैं। तो लेकिन भगवान कहते हैं सच में ईमानदारी से वो सत्य के आकांक्षी, सत्य के खोजी बहुत विरले मिलेंगे। और जिन, जिन्होंने उस सत्य को पाया, वो दूसरों को कहना चाहते तो सुनने समझने वाला नहीं मिलेगा। आज देखो कहाँ कहाँ वेदांत की चर्चा होती है। मैं खुद जब बंबई में पढ़ा चार साल, तीन साल अपने गुरु के पास, तो वेदांत दर्शन पढ़ा, उपनिषद पढ़े, गीता पढ़े, ब्रह्मसूत्र पढ़ा, प्रस्थान रही। लेकिन जब मैं बाहर आया धर्म प्रचार के लिए, तो कहीं बाहर ऐसा वातावरण नहीं कि कोई उपनिषद सुनने को तैयार हो, गीता सुनने को तैयार हो, आत्मा की बात सुनने को तैयार हो। लोग चाहते कोई कथा सुनाओ, कोई कहानी सुनाओ, कोई प्रेरणादायी। अब मैंने जो नहीं पढ़ा था, उपनिषद हमने पढ़े, गीता हमने पढ़ी, ब्रह्मसूत्र पढ़े, जो हमने नहीं पढ़ा था उसको पढ़ा फिर। फिर रामायण पढ़ी, भागवत पढ़ी, पुराण पढ़े, और फिर लोगों को बताने लगे और लोग भीड़ आने लगे, सुनने लगे। लेकिन आत्मा की बात करने, हमारे दादा गुरु जब कभी विद्यार्थियों को पढ़ाते थे तो उनके सामने ज़्यादा नहीं होते थे, दो चार पांच लोग बैठे होते थे, बस दो चार पांच लोग। और वो अपनी किताब पकड़ लेते थे, किताब पढ़ के और समझाते थे, हाँ, एक एक श्लोक का अर्थ बताते थे। लेकिन उसमें से एक ही दो बात को समझते थे, कोई बीच में ही उठ के चले जाते थे। क्यों? उनको रुचि नहीं है, उनकी बात समझ में नहीं आ रही है, क्या बातें कर रहे हैं। ये कोई राम की कथा सुनाओ, कृष्ण की कथा सुनाओ, रामलीला हो, कृष्ण लीला हो, कोई और ऐसी, या कोई मन, धर्म के नाम से आज मनोरंजन हो रहे। आज तो धर्म के नाम से धर्म नहीं है, मनोरंजन है। सत्संग भी एक मनोरंजन है, जबकि सच में सत्संग का अर्थ है मनोभंजन, के मन से पार उस परमात्मा की आत्म तत्व की बात। लेकिन हम मन का रंजन करना चाहते हैं, मन को और ज्यादा फुसलाना चाहते हैं, खुराक देना चाहते हैं।
तो अब जो धर्म के नाम से, सत्संग के नाम से मनोरंजन हो गए तो वहाँ वेदांत क्या करोगे, सुनोगे? कौन सुनेगा, कौन सुनाएगा? जिन्होंने खुद नहीं सुना वो समझा, वो क्या सुनाए, समझाएँगे। तो भगवान कहते ये आश्चर्य है कि पहले तो इसको जानने वाले बिरले मिलते हैं और जिन्होंने जाना है तो वो बहुत बार सुनाते भी नहीं है। ऐसे लोग बहुत हैं, हिमालय में आप जाओ, उत्तराखंड में जाओ, ऐसे लोग बहुत हैं जिन्होंने जिन्होंने आत्मज्ञान जिन्हें हुआ है, आत्म अनुभूति हुई है, लेकिन उनको रुचि नहीं है दूसरों को बताने में, उन्हें कोई रुचि नहीं कि वो दूसरों को बताएँ, उन्हें बताने की कोई रुचि नहीं है कि वो दूसरों को भी ये ज्ञान दें। और बहुत बार होता क्या है कि ज्ञान तो उन्होंने लिया है, अब बताना भी एक बड़ी बात है, क्योंकि ये तो ऐसे ही है जैसे गूँगे को मीठा खिला दो और फिर उससे पूछो स्वाद क्या है। गूँगे को मीठा खिला के उससे पूछो स्वाद क्या है, अब उसके पास वाणी नहीं है, उसके पास शब्द नहीं है। तो ऐसे बहुत महापुरुष हैं उत्तराखंड में, आप जाके देखें जो आत्मज्ञानी हैं, लेकिन वो कहते कहने का कोई उपाय नहीं है। वो सत्य को जो मौन, क्योंकि सत्य वाणी का विषय नहीं है, सत्य को मौन से जाना जा सकता है, सत्य को विचार से नहीं, निर्विचार से जाना जाएगा। तो अब वो कह रहे जो निर्विचार से जाना जाएगा, मौन से जाना जाएगा, वो विचार से कैसे बताएँ तुमको, कैसे कम्युनिकेट करें? तो कहते शब्द भी एक इशारा है और मौन भी एक इशारा है। तो बहुत बार पहले तो बोलते नहीं है, वो मौन ही रख लेते, और कुछ बोलेंगे भी तो वो भी उनके बहुत इशारे होंगे, बहुत सूक्ष्म इशारे होंगे, लंबी चौड़ी व्याख्या नहीं होंगे, सूक्ष्म इशारे होंगे जो समझ सके, समझ ले। तो अब वो समझने वाले भी बिरली होते लोग। मैं जब मैं पहली बार पंजाब में कथा प्रवचन के लिए, धर्म प्रचार के लिए गया, तो जगह जगह मेरे सत्संग चलते थे। तो कई लोग ऐसे भी आते थे जो कथा सत्संग में नहीं आते थे और मैं कहीं रुके हैं तो वो दूसरों से पूछते थे, महाराज जी कुछ बताते हैं? वो दूसरों से पूछते, महाराज जी कुछ बताते हैं? तो वो जब मुझ, मेरे सामने आते कि महाराज जी कुछ बताते, तो मैंने कहा मैं तो बहुत बताते, इतनी कुछ सत्संग सुनाते हैं। वो कहते ये बताना नहीं, किसी का हाथ देखो, हाथ देख के बता दो इसकी, इनकी बेटी की शादी कब होगी, व्यापार अच्छा कैसे चलेगा, बेटे की नौकरी कब लगेगी, ये बातें बता दो। अब संतों से भी वही संसार की बातें पूछने आते कि बेटी का रिश्ता कब होगा और बेटे की नौकरी कब लगेगी और व्यापार जो घाटे में चल रहा है वो मुनाफे में कब आएगा। अब संसार, और उसको कहते महाराज कुछ बताते।
अगर महाराज बताने का अर्थ है ये बताओ, ज्ञान की बात नहीं सुनना चाहते, सत्संग की बात नहीं सुनना चाहते, आत्मज्ञान की कोई चर्चा नहीं सुनना चाहते। तो भगवान कहते हैं कि ये भी बड़ी आश्चर्य की बात है कि पहले तो जिन्होंने खोजा है उन, वो बोलते नहीं है, बताते नहीं है, शब्द नहीं है उनके पास, और वो बताने की चेष्टा भी करें तो सुनने वाले नहीं है कि किसको सुनाए, किसको बताएँ, सुनने वाले भी नहीं। और अगर कोई सुनता भी है, सुनते भी हैं, तो उन सुनने वालों में भी कोई बिरला ही है जो समझ पाता है। सुनने में भी कोई बिरला है जो उस बात को समझ पाता है। ये भी एक आश्चर्य है। देखो है क्या, हमारी आपकी सारी की सारी यात्रा जो है वो बहिर्मुखी है, सारा का सारा खेल बाहर का है। अब हम परमात्मा भी चाहते तो बाहर से, इसलिए मूर्तियाँ बन गई, तरह तरह के लोगों ने मूर्तियाँ बन गई। मूर्तियों के प्रति लोगों का भाव एक भगवान, कृष्ण बाहर मंदिरों में है, राम मंदिरों में है, हनुमान जी मंदिरों में है, देवियाँ मंदिरों में है। अब उनके मंदिर बन गए, मूर्तियाँ बन गई, और अब खोज की कोई जरूरत नहीं। मंदिर में जाओ और दर्शन कराओ, इस मंदिर में चले जाओ, उस मंदिर में चले जाओ, भगवान के दर्शन हो गए। लेकिन वो भगवान तुम्हारे अंदर है, वो परमात्मा तुम्हारे अंदर है, उसकी खोज जरा मुश्किल लगती उन्हें। मंदिर के दर्शन करना सहज लगता, सुगम लगता कि मंदिर में जाओ और दर्शन कराओ, लेकिन वो परमात्मा तुम्हारे अंदर है। मील के, मील का पत्थर उन्हें दिख जाएगा कि मील के पत्थर पे लिखा है कि दिल्ली, और पकड़ के बैठ गए कि दिल्ली लिखा तो था दिल्ली 200 किलोमीटर आगे, लेकिन पकड़ के बैठ गए। अब चलने की जरूरत नहीं है, चलने की कौन कठिन तकलीफ उठाए। अगर उन्होंने ठीक से समझा इशारा, तो इशारा तो ये कह रहा है 200 किलोमीटर चलो आगे तब पहुंचोगे। अब वो बिना पहुँच चले ही पहुँच गए, पकड़ के बैठ गए। ये मंदिर, ये मूर्तियाँ, ये शास्त्र, ये इशारे थे। ये मूर्तियाँ, ये मंदिर, ये शास्त्र, ये इशारे थे परमात्मा की तरफ, लेकिन उन शास्त्रों को पकड़ के बैठ गए, उन मूर्तियों को पकड़ पकड़ कर बैठ गए, वो मंदिर पकड़ के, के बैठ गए, उन्हीं को पकड़ के बैठ गए, समझ लिया कि पहुँच गए। मन मूर्ति के दर्शन करे आए तो आत्मा के दर्शन हो गए, परमात्मा के दर्शन हो गए।
और दुर्भाग्य से भगवान कृष्ण कह रहे हैं कि ये आश्चर्य है, वो कुछ समझ नहीं पाएँगे। लंबे समय तक मैं देखते हैं जिन लोगों से कि इस तरीके से वह उपासना में रहते हैं, बहिर्मुखी साधना में रहते हैं लंबे समय तक, लेकिन जीवन में कोई रूपांतरण नहीं आता, जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आता। दुकान घर में पूजा भी चल रही है और जाके दुकान पे वही छल, कपट, धोखा, झूठ, प्रपंच, सब, सबका सब। एक व्यक्ति धर्म को मानता है, एक व्यक्ति को धर्म को नहीं मानता है, एक पूजा पाठ करता है, एक पूजा पाठ नहीं करता है, दोनों के जीवन में, व्यवहार में आप अगर देखो तो कोई अंतर नहीं है। ये पूजा पाठ करने वाला, भगवान को मानने वाला भी उतना ही संसार में आसक्त है, लिप्त है, अनाचार दुराचार में भी, झूठ प्रपंच में भी, धोखा में भी, धन में, मान में, इसकी दौड़ भी वही है। और ये धर्म को भी सहारा चाल ले लेता। अगर इसने सोचा हमने दिन में झूठ बोला, धोखा किया, या कुछ झूठ मूठ बोल के धोखा दे के लोगों से पैसा कमा लिए, तो मंदिर को दान भी तो दे दिया, तो बराबर हो गया। जो हमने पाप कमाया था तो मंदिर को दान दे के फिर पुण्य हो गया, बराबर हो गए, पाप से मुक्त हो गए। तो दूसरे दिन फिर पाप के लिए तैयार हो गए कि उधर पाप करके न्याय की चोरी करी सूजी दीनी दान। संत लिखते हैं, न्याय की चोरी करी सूजी दीनी दान, और उचक उचक देखत फिरत कहाँ है स्वर्ग विमान। जो लोहार की एक निहाई होती है जिस पर लोहार औजार बनाता है, जिस लोहे का वो बड़ा सा एक टुकड़ा जिस पर रख के, जिसे एनविल कहते हैं, निहाई कहते हैं, उस पर रख के चीज बनाता है, बड़ा टुकड़ा, बड़ा भारी वो होता है लोहे का। अब उसकी तो चोरी की और उससे लाखों करोड़ों सुई बनती, लेकिन उससे एक सुई दान दे दी। न्याय की चोरी करिए सूजी की नहीं दान। अब उचक उचक देखत फिरत कहाँ है स्वर्ग विमान। देख रहे हैं कि मेरे लिए स्वर्ग विमान तो आए नहीं, मरते समय स्वर्ग आना विमान आना चाहिए। क्यों? कि हमने सुई का दान किया है। और ये भूल बैठे कि निहाई की चोरी भी की थी, निहाई की चोरी की, सूजी दान कर दी और देख रहे कि मेरे लिए स्वर्ग विमान कहाँ आ रहे। आज यही हो रहा है कि जो धर्म को मानते हैं, भगवान को मानते हैं और जो नहीं मानते, दोनों में बुनियादी कोई अंतर नहीं, व्यवहार में कोई अंतर नहीं। वैसे ही झूठ, वैसे ही प्रपंच, वैसे ही धोखा, वैसे ही चालाकी, सब कुछ वैसे ही वैसा। वो कहते हैं हमने चोरी करके कुछ लिया है तो भगवान को भी शेयर दे दिया, भगवान का भी हिस्सा बना दिया।
कोई भगवान का फूल फूल बंगला बनवा देंगे दो चार पाँच लगा के, पाँच लाख लगा के, दस लाख लगा के भगवान का फूल बंगला बना दिया। अपनी कोठी बनाई, भगवान का भी बंगला बना दिया। तो भगवान ने वो पाप माफ़ कर दिए कि तुमने कमाई कैसे की थी। तो अब ये इस तरीके के जो माहौल है, भगवान कहते हैं, ये आश्चर्य, सारा का सारा व्यवहार, सारा का सारा भीड़ उसी तरफ़ दौड़ रही है। आत्मज्ञान की तरफ़ कौन जा रहा है? कितना में रुचि है? कौन, तुम जो दुकान खोलोगे आत्मज्ञान की, कहाँ कौन सा ग्राहक मिलेगा? ऐसे लोगों को तो कहती है, सिर फिरे लोग कहाँ से धर्म, आत्मा की बात करने लगे, आत्मज्ञान की बात करने लगे। भगवान कहते हैं, ये बड़ी आश्चर्य की बात है कि पहले बात तो कोई जानने वाला आश्चर्य है और जानने वाला ने अगर जाना है तो बताना भी बड़ा आश्चर्य की बात है, क्योंकि वाणी का विषय नहीं है। और बताना भी चाहे, इशारे देना भी चाहे तो कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। कोई सुनने को तैयार नहीं है, किसे सुनाया जाए? और जो सुनते भी हैं, जो सुनते भी हैं, उसमें से कहते हैं हज़ारों लाखों में से कोई एक है जो उसको समझ पाता है। लाखों करोड़ों में कोई एक होगा जो उसको समझ सके और समझ के उस तरफ़ अपना एक कदम बढ़ा सके। करोड़ों में कोई एक होगा जो उसको समझ सके और उसके समझने पर उनका जीवन में कोई रूपांतरण आए, अन्यथा लोग उसी प्रपंच में पड़े हुए। इसलिए दुनिया की चारों तरफ़ लोगों को देखो, जो दौड़ है वो संसार की है, बहिर्मुखी साधना में ज़्यादा है। उपनिषदों में एक कहानी आती है, प्राय सत्संग में संत कहते हैं कहते हैं कोई गाँव के दस, गाँव के कोई दस अंधे बाज़ार के लिए जाते, शॉपिंग के लिए जाते। जब गाँव के दस अंधे एक साथ मिलके बाज़ार में गए, शॉपिंग के लिए गए, तो बड़ी मुश्किल से एक दूसरे का हाथ पकड़ के नदी बीच में आती थी। नदी में बाढ़ आई हुई थी, पानी बहुत ज़्यादा था। एक दूसरे का हाथ पकड़ के नदी पार करते और जब नदी पार करते हैं तो इस पार आके बाजार में गए, शॉपिंग की। लौटते समय जब वापस लौट रहे हैं तो फिर देखा पानी और ज़्यादा आ गया। डर पैदा हुआ मन में कि कहीं कोई डूब ना जाए। फिर भी किसी प्रकार एक दूसरे का सहारा दे के नदी पार किए। अब नदी तो पार कर ली, लेकिन अब गिनती गिनने लगे कि हम पूरे के पूरे हैं कि नहीं, हम पूरे की पूरी संख्या है कि नहीं। तो जब गिनती करने लगे तो संख्या नौ निकली। तो लगा दूसरे इससे कुछ भूल हो गई, दूसरे ने गिना। जब दूसरे ने गिनना शुरू किया, उसने भी गिनना शुरू किया तो संख्या फिर भी नौ निकली। ऐसे बारी बारी नौ ने अलग अलग, सबने अलग अलग गिना, लेकिन संख्या नौ ही निकली। और जब नौ ही निकली तो उन्होंने कहा निश्चित ही एक कोई डूब गया। संख्या बार बार नौ ही आ रही, इसका अर्थ है कि कोई एक डूब गया। और कोई एक डूब गया है तो उसके लिए शोक मना ले। तो कहते नदी के किनारे खड़े उस पेड़ के नीचे बैठ के वो सब रोने लगे। उनका रोना सुन के देख के कोई साधु वहां से निकल रहा था, उन्होंने पूछा किस लिए रो रहे हो? तो उन दसों ने अपनी बात कही कि हम दस आए थे बाजार करने के लिए, आते स, लौटते समय पानी ज्यादा आ गया नदी में, तो हमने पार जैसे तैसे की, लेकिन मेरा एक साथी डूब गया, मेरा एक साथी डूब गया। तो पूछा उस साधु ने कितने थे तुम? कहा हम दस थे। अब कितने हो के नौ? के कैसे गिना? तो उन्होंने गिन के बता दिया कि देखो ऐसे गिन के बता दिया कि नौ। दूसरे से गिनवाया उसने भी बता दिया नौ, तीसरे से गिनवाया उसने भी बता दिया नौ। अब साधु ने कहा हम बताएंगे तुम्हें, तुम सब खड़े हो जाओ लाइन में। और साधु कोई डंडी स्वामी था, उसने कहा एक एक जैसे हम डंडा मारे वही अपना एक अंक बोले, एक बोले, फिर दो बोले, फिर तीन बोले, लेकिन जिसको डंडा पड़े वो। पहले आदमी कहा उसको एक डंडा मारा तो उसने कहा एक, दूसरे को एक दूसरा डंडा मारा, उसने कहा दो, तीसरे को तीसरा डंडा मारा तीन। अब वो संख्या तो बोल भी सकते हैं, संख्या भूल सकते हैं, लेकिन डंडा नहीं भूलेंगे, डंडा की चोट नहीं भूलेंगे। ऐसे दस के दस पूरे हो गए, दस के दस पूरे हो गए। इन अंधों ने पूछा कि तुमने कैसे दस पूरे कर दिए, कैसे दस पूरे कर दिए? उसने कहा ये सारी दुनिया का गणित यही है कि व्यक्ति अपने छोड़ के, अपने को छोड़ के दूसरों को गिनते हैं, अपने को छोड़कर दूसरों को गिनते हैं। तुमने दूसरों को गिना, अपने को छोड़ा, अपने को छोड़ा, दूसरों को गिना। और सारी दुनिया की जितनी खोज है, सारी दुनिया के जितने गणित हैं, ये इसी तरीके के हैं।
अध्यात्म है स्वयं की खोज, अध्यात्म है स्वयं की खोज, धर्म है स्वयं की खोज और विज्ञान है बाहर की खोज, परमार्थ पर, पदार्थ की खोज, बाहर की खोज। जो बाहर बाहर दृश्य जगत है उसकी खोज में विज्ञान पड़ा है और अध्यात्म धर्म है स्वयं की खोज कि मैं खुद क्या हूं, मैं खुद क्या हूं। और जिन्हें खुद का पता नहीं कि मैं खुद क्या हूं, वह बड़ी बड़ी खोजों में निकल जाते हैं, बड़ी बड़ी खोजों में निकल जाते हैं। एक कोई अंतरिक्ष का ज्ञाता, अंतरिक्ष का वैज्ञानिक मार्ग से जा रहा था, तो आ, शाम का समय था, सूर्य ढल चुका था लगभग, तो आकाश की तरफ देखता हुआ जा रहा, ये तारा है, ये ये तारा है, ये ये नक्षत्र है, ये तारा है, ऐसे तारे गिनते जा रहा था, क्योंकि अंतरिक्ष का उसे ज्ञान था, तारे सितारों का उसे ज्ञान था। उसकी दृष्टि आकाश की तरफ थी, तारे गिनते जा रहा था। संयोग की बात जिस मार्ग से जा रहा था, मार्ग के किनारे ही, रास्ते के किनारे ही एक कुआं था। वो अंधा कुआं था, पानी उसमें नहीं था, उस कुएं में गिर जाता। और जब कुएं में गिर जाता तो चिल्लाया, मुझे निकालो निकालो, बचाओ। एक गांव की बूढ़ी औरत, गांव की बूढ़ी औरत घास लेके आई थी जानवरों के लिए, पशुओं के लिए। घास की रस्सी उसने खोल के और वो रस्सी कुएं में लटकाई और कुएं में लटका के रस्सी को, रस्सी के सहारे उस व्यक्ति को बाहर निकाल लिया। रस्सी के सहारे उस व्यक्ति को कुएं से बाहर निकाल लिया। और जब उसको कुएं से बाहर निकला तो उसने अपना परिचय दिया इस बूढ़ी गांव की औरत को कि तुम्हें मालूम नहीं है, मैं बहुत बड़ा वैज्ञानिक हूं, मैं बहुत बड़ा वैज्ञानिक हूं, मुझे अंतरिक्ष की बहुत जानकारी है, बहुत ज्ञान है, तारे सितारे कहाँ क्या है मुझे इसका बहुत ज्ञान है। और कभी जरूरत हो तो तुमसे कोई फीस नहीं लेंगे। उस बूढ़ी कहा तुमसे कोई फीस नहीं लेंगे और तुम्हें अंतरिक्ष का ज्ञान कराएंगे। जब भी तुम्हें कुछ जानना हो तो तुम्हें अंतरिक्ष का ज्ञान कराएंगे, तुमसे कोई फीस नहीं लेंगे। वो बूढ़ी हंसने लगी कि जैसे जमीन के गड्ढे नहीं दिख रहे हों। वो बूढ़ी हंसने लगी जैसे जमीन के गड्ढे नहीं दिख रहे हैं और अंतरिक्ष का ज्ञानी होने का दावा कर रहा है कि अंतरिक्ष के तारों का मुझे बहुत ज्ञान है और जमीन के गड्ढे दिख नहीं रहे, जमीन के गड्ढों में गिर रहा है आदमी और अंतरिक्ष का ज्ञाता होने का दावा कर रहा है।
आज यही स्थिति हो गई कि हम बहुत बड़ी बड़ी अंतरिक्ष की खोज तो बहुत कर ली, लेकिन स्वयं से दूर है। स्वयं हम क्या हैं? हम स्वयं क्या हैं? मैं कौन हूँ? क्या है? अपने अपने अंदर में नहीं उतरा, अपनी खोज नहीं की। अध्यात्म है स्वयं की खोज, मैं खुद क्या खुद क्या हूँ? आत्मा की खोज, अपनी खोज, अपने अंतर में उतरना। और विज्ञान है बहिर्मुखी यात्रा। तो भगवान कह रहे अर्जुन से कि अर्जुन बहुत बिरले लोग मिलेंगे कि जो इस या जिन्होंने जाना हो, क्योंकि ज़्यादा लोग जानते नहीं है, मान्यताओं में जी रहे हैं। मान्यताओं के कारण जो जहाँ पैदा हो गया, कोई हिंदू बन गया, मुसलमान बन गया, आस्तिक बन गया, नास्तिक बन गया, कोई इधर इस मंदिर में जाने लगा, कुछ कोई गुरुद्वारा में जाने लगा, कोई कहीं जाने लगा, मान्यताओं के कारण से। जाना किसी ने कहीं कुछ नहीं। अगर आप देखो गुरबाणी भी पढ़ो तो गुरबाणी का पूरा का पूरा गुरबाणी में आप वेदांत दर्शन पाएँगे, आत्मज्ञान की बात पाएँगे। पूरी की पूरी गुरबाणी में आप आत्मज्ञान ही पाएँगे, लेकिन कौन आत्मज्ञान में निकलता है? कोई आत्मज्ञान में नहीं निकलता। बस ग्रंथ की पूजा कर लो। मंदिरों में मूर्तियों की पूजा कर रहे हैं कि मूर्तियों की पूजा कर लो, भगवान मिल गए। वो कह रहे ग्रंथ की पूजा कर लो, भगवान मिल गए। लेकिन जो ग्रंथ इशारा दे रहे हैं आत्मा की तरफ़, जो ग्रंथ इशारा दे रहे हैं परमात्मा की तरफ़, उस खोज पे कहाँ निकलते? जिस खोज में नानक थे। नानक ने जो सत्य पाया, नानक ने जो परमात्मा पाया, नानक ने जो आत्मज्ञान पाया, और जो नानक के जीवन में एक मस्ती आई, जो परमात्मा गूंजा, जो संगीत गूंजा, जो स्वर परमात्मा के स्वर गीत बनकर गूंजे नानक के जीवन में, वो हम सबकी का भी विशेष अधिकार था। लेकिन दुर्भाग्य से हम ग्रंथ तो पूज लेते हैं, लेकिन ग्रंथ इशारा कहाँ करते हैं, उस तरफ़ हमारा ध्यान नहीं है। और वैसे ही मूर्त पूजा वहाँ भी वैसी है जैसे हिंदुओं के मंदिर में, वैसी गुरुद्वारे में। यहाँ भी कह रहे मूर्ति भगवान को शयन करा दो, भगवान को सुबह जगा दो, भगवान का भोग लगा दो, वहाँ भी वही हो रहा है। कोई नाक सीधे पकड़ ले, कोई घुमा फिरा के पकड़ ले, बात तो वही है। वो इशारे नहीं समझे। कृष्ण का इशारा कहाँ था? राम का इशारा कहाँ था? नानक गुरु गुरु नानक देव का इशारा कहाँ था? उस सत्य की तरफ़ यात्रा पे ना निकले, उस परमात्मा की यात्रा पे नहीं, उस अंतर्मुखी यात्रा पे नहीं निकले, उस आत्मज्ञान के लिए तरफ़ ना मोड़े कि उस आत्मज्ञान को स्वयं को हम खोजे हम कहाँ हैं और हम क्या हैं।
और जिस दिन वो खोज अंदर की तरफ़ उतरेगी, ये सारे भेद टूट जाएँगे, सारे भेद टूट जाएँगे, सारी दीवारें टूट जाएँगे। ये संप्रदाय की दीवार है, ये मेरे तेरे की दीवार है, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा की दीवार, ये टूट जाएँगी, क्योंकि सत्य एक ही है, परमात्मा एक ही है। बाहर से अनेक अनेक दिख रहे हैं, लेकिन जड़ से हम जुड़े हुए हैं। अनेक बाहर से लहरें, लेकिन सागर एक है। अनेक वृक्ष हैं, लेकिन एक ज़मीन एक है। जिस दिन अंतर से जुड़ेंगे, उस दिन ये सारे भेद टूट जाएँगे। तो भगवान कह रहे अर्जुन से अर्जुन, बड़े बिरले लोग हैं जो इस सत्य को समझ पाए। जो इस सत्य को समझ पाए। और जो समझ लेते हैं, समझाने जाते हैं, उसको कुछ समझने को नहीं मिलता कि कुछ उसके लिए किसी को रुचि हो। क्योंकि आज तो धर्म के नाम से भी लोगों ने तरह तरह की दुकानें हो और धर्म के नाम से भी लोग संसार ही खोजने आते हैं। मंदिर में जाओ, जहाँ भी जाओ, संसार ही खोजने जाते हैं धर्म के नाम से भी। भगवान को नहीं, संसार, भगवान संसार, भगवान से भी संसार ही मांगने जा रहे तो कहाँ आत्म खोजी मिलेंगे कि आत्मा के लिए जिन कोई जिज्ञासु हो, आत्मा के लिए, आत्मज्ञान के लिए किसी के अंदर कोई प्यास हो। भगवान कह रहे और और जो सुन भी लेते हैं, जो सुन भी लेते हैं, वो समझते कहाँ हैं? एक बार मैं कहीं कथा कर रहे थे, एक व्यक्ति एक दिन मेरे पास आया और कहने लगा, महाराज, मैं तीस साल से, जब से ये गीता भवन बना है, तीस साल से मैं इस गीता भवन में आके रोज कथा सुनते हैं। कोई ना कोई संत आते रहते हैं और संत आते हैं, सत्संग चलता है, तो मैं तीस साल से लगातार सत्संग सुन रहे लेकिन कल के दिन हम सत्संग नहीं सुन पाएँगे। तो मैंने कहा, ऐसा क्या कारण है कि कल के दिन सत्संग नहीं सुन पाओगे? कहा, महाराज, कल मेरा कोर्ट में, कचहरी में तारीख है, एक मुकदमा चल रहा है, उसमें हमारी तारीख है, हम जा रहे हैं उसमें। तो मैंने कहा, कोई बात नहीं, तुम नहीं सुन पाओगे, अपने बेटे को भेज देना, बेटा कथा सत्संग सुन के कोई दृष्टांत, कोई बात तुम्हें सुना देगा, बता देगा, तो तुम्हें कथा का पुण्य मिल जाएगा। वो कहते नहीं महाराज, आपने कथा में आपको बेटे को नहीं भेजेंगे। मैंने कहा, क्यों, ऐसा क्या बात है, मेरी कथा में बेटा आ जाएगा कोई गुनाह हो जाएगा, बिगड़ जाएगा, यहाँ आके कथा में सत्संग सुन के बिगड़ जाएगा बेटा तुम्हारा। कभी तुमने बेटे को जुआ खेलने से नहीं रोका, शराब पीने से नहीं रोका, सिनेमा जाने से नहीं रोका, लेकिन कथा के लिए क्यों रोक रहे हो कि बेटे को नहीं भेजेंगे?
कहा, महाराज, कहीं आपका सत्संग सुन के मेरा बेटा कहीं साधु ना बन जाए, वो भी घर परिवार का त्याग करके कहीं साधु ना बन जाए। मैंने कहा, तुम तीस साल से कथा सुन रहे हो, तुम तो साधु बने नहीं। तुम तीस साल से कथा सुन रहे हो, तुम साधु नहीं बने हो, बेटा एक दिन कथा सुन के साधु बन जाएगा। कहा, महाराज, मेरे जो बाल सफ़ेद हुए वो अनुभव से हुए, वो धूप में नहीं हुए, अनुभव से हुए। तो हम कथा सुनने आते हैं अनुभव के साथ। मैंने कहा, कैसे अनुभव के साथ कथा सुनने आते? जब हम आते हैं तो साथ में अपना आसन ले आते हैं, आसन बिछा लेते हैं और उस आसन पर बैठते हैं और कथा सुनते हैं संतों की, खूब सिर हिला हिला के खूब सुनते हैं। लेकिन जब यहाँ से जाते हैं तो ऐसे आसन झाड़ देते, आसन झाड़ देते कि जो कुछ सुना यहीं तक, साथ लेके कुछ नहीं गए, घर लेके कुछ नहीं गए, सब वहीं झाड़ दिया। तो मैंने कहा, फिर तो तीस साल कम है, तुम तीस जन्म भी सुनोगे तब भी ऐसे के ऐसे ही रहोगे। ये चालाकी तुमने किसके लिए की है? ये होशियारी, ये चालाकी। डॉक्टर के पास गए, दवा ली, लेकिन बाहर आके दवा फेंक दी, तो किसका नुकसान हुआ? डॉक्टर का कोई नुकसान हुआ? तुमने समय लगाया, अपना समय लगाया, शक्ति लगाई, एक घंटे बैठे कथा संग सुनी, लेकिन झाड़ दी बाहर आके, फेंक दी दवा, और दूसरे दिन फिर पहुँच गए। ये रुचि का अभाव, ये समझ का अभाव, ज्ञान का अभाव कि व्यक्ति पैसों में सुख खोज रहा है, संसार में सुख खोज रहा है, लेकिन अंतर्मुखी साधना में क्या सुख है, परमात्मा की प्राप्ति में क्या सुख है, मीरा ने क्या पाया, नानक ने क्या पाया, कबीर ने क्या पाया, ये उसको कोई समझ नहीं है। एक बार मैं दिल्ली में कहीं कथा कर रहे थे, एक आदमी ने मेरे को फोन किया और फोन करके कहा, महाराज मैंने सुना है आपके बारे में कि आप कुछ वेदांत पर बोलते हैं, आप कुछ वेदांत पर बोलते हैं, मैंने आपके बारे में सुना, कुछ मुझे भी वेदांत के बारे में बताओ, आत्मा के बारे में बताओ। तो मुझसे फोन पर कहता, मुझे भी कुछ आत्मा के बारे में बताओ महाराज। तो मैंने कहा, आत्मा के बारे में फोन पर पूछोगे? ये तो अच्छा था कि भगवान कृष्ण और अर्जुन के समय में फोन की सुविधा नहीं थी, अन्यथा अर्जुन भी फोन करता कृष्ण को कि ये उपदेश, ये ज्ञान, ये गीता का ज्ञान फोन पर दे दो, आत्मज्ञान फोन पर दे दो। अब आत्मज्ञान की बात तुम चाहते हो, और वो भी फ़ोन पर। तो मैंने कहा, ऐसा करो, किसी दिन सत्संग पर आओ। कि पूछा, क्या समय है? मैंने कहा, सत्संग का समय है चार सौ पाँच। शाम को चार से पाँच होता था। तो कहा, चार से पाँच तो मैं ऑफ़िस में होते, हम कैसे आए? तो मैंने कहा, कल इतवार है और कल ऑफ़िस तो तुम्हारा है नहीं संडे के दिन। और संडे के दिन दो बार मेरा सत्संग है, सुबह छः से सात है, सुबह सात से आठ है, सुबह सात से आठ है और शाम फिर चार से पाँच है। तो मैंने कहा, सुबह सात से आठ आ जाओ। तो कहा, सात से आठ तो हम सो के नहीं जगते। आठ बजे तक तो हम सो के नहीं जगते, सत्संग में कैसे आ जाए? तो मैंने कहा, शाम को आ जाओ, शाम को चार से पाँच, तुम्हारा ऑफ़िस तो है नहीं, शाम को आ जाओ चार से पाँच। कहता, हमने शाम के तो हमने सिनेमा की टिकट ले रखी है, शाम को सिनेमा के टिकट ले रखे है। सोचो, और ये व्यक्ति भी आत्मज्ञान चाहता है कि आत्मज्ञान। अब इसमें कहीं कोई पात्रता है आत्मज्ञान की, कोई उत्सुकता है, कोई प्यास है, कोई चाह है, कोई तड़प है? आत्मज्ञान भी इसके लिए एक मनोरंजन है, आत्मज्ञान भी इसके लिए एक स्टेटस सिंबल है कि हम दूसरों को कह सके हाँ उपनिषद हमने पढ़े हैं, गीता हमने पढ़ी है। अब पढ़ी क्या है गीता, पढ़ा क्या है उपनिषद, बस कहने के लिए। जीवन में तो कहीं है नहीं, आचरण में कोई प्यास तो जगी नहीं, कोई खोज तो शुरू नहीं हुई। बस कुछ लोगों को देखो कि सुनेंगे, वो कहेंगे कुछ हाँ बड़ा ज्ञान सुनाओ, आत्मज्ञान की कोई बात सुनाओ, लेकिन आत्मज्ञान से समझा क्या, पाया क्या? इसलिए भगवान कहते हैं ये भी बड़ा आश्चर्य की बात है कि कोई बिरले इसको समझ पाते, और जो समझ लेते हैं उनमें से कोई बिरले ही उसको जीते हैं, दूसरों को कहते वो समझ नहीं पाते। बड़े बिरले में होंगे जिन्होंने जाना इसे, और जिन्होंने जाना दूसरों को कहा तो सुनने वाले नहीं मिलते कि सुनने वाले जिनको सुनाया जाए, जिन्हें बताया जाए, जिन्हें कहा जाए, और अगर सुनते भी कोई है तो कोई बिरला ही उसको समझ पाता है। ये भगवान कहते हैं ये आश्चर्य है। देही नित्यम अबद्धोयम देहे सर्वस्य भारत तस्मा सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि। भगवान कहते हैं हे अर्जुन, ये आत्मा सबके शरीरों में सदा ही अवध है, इस कारण संपूर्ण प्राणियों के लिए तू शोक करने को योग्य नहीं है। सर्वाणि भूतानि, भगवान कह रहे हैं ये आत्मा है वो सभी में अवध है, जो प्राणी मात्र में आत्मा है, चेतना है, वो अवध है, उसका वध नहीं हो सकता। और जो अवध है उसका वध हो ही नहीं सकता, तो उसके लिए तू चिंता क्यों करे? नानु सोच तुम्हारा हसी तस्मा सर्वाणी भूतानि। मनुष्य नहीं, प्राणी मात्र में आत्मा जो है वो अवध है, उसका वध नहीं किया जा सकता, उसे नष्ट नहीं किया जा सकता। और जिसे नष्ट नहीं किया जा सकता उसके लिए ना न तुम सोच तुम सोच तुम्हारा हँसी, उसके लिए तुम सोच क्यों कर रहे हो, शोक क्यों कर रहे हो? जिसका नाश ही नहीं हो सकता उसके लिए तुम दुखी क्यों कि नाश हो जाएगा? बहुत बार ऐसा ही होगा कि आदमी जो नहीं होता उसके लिए कल्पना करता, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए। अब आज सब कुछ अनुकूल है, लेकिन भविष्य की कल्पना में अब ये कल आज तक तो ठीक है कि मैं योग्य था, पुरुषार्थी था, समर्थ था, सम, तो मैंने सब कुछ अनुकूल कर लिया, कल ऐसा ना हो जाए, परसों ऐसा ना हो। तो जो नहीं है उसकी कल्पना में आप देखो, अधिकतर लोग आपको जो दुखी मिलेंगे वो दुख आज नहीं है, आगे कहीं दुख ना आ जाए उसके लिए चिंतित हैं। आधे लोग ऐसे मिलेंगे जो पीछे जो कुछ हो गया भूत में उसके लिए चिंतित हैं, उसके लिए परेशान है, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ये भूल हो गई, वो गलती हो गई, अब हो गया सो हो गया, वो तो चला गया, भूत तो वापस नहीं आ सकता, भविष्य अभी पैदा नहीं हुआ है, आधा दुख का कारण। तो जितना भी हमारा मन है भूत और भविष्य में उलझा हुआ है। वर्तमान में सब ठीक है, आज और अभी सब ठीक है, लेकिन आगे क्या होगा? तो भगवान कह रहे अर्जुन से कि अर्जुन, जिस पर तेरा कोई अधिकार नहीं है, जो तस्मात् भूतानि सर्वाणि न तुम, जो देही नित्यम अबद्ध, सभी प्राणियों में जो आत्मा है वो अबद्ध है, उसका वध हो ही नहीं सकता। और जिसका वध नहीं हो सकता उसकी वध के कल्पना करके उसके वध की तू चिंता कर रहा है, जिसका वध नहीं हो सकता, जिसकी मौत ही नहीं हो सकती है उसकी मौत की तू चिंता कर रहा। अब सोचो, ये कोई समझ की बात है? अब जिसकी मौत है हो ही नहीं सकती है उसकी मौत की तुम चिंता करके अनावश्यक, ये तो तुम्हारा एक पागलपन है, विक्षिप्तता है, ना समझी है। तो भगवान कह रहे अर्जुन, जिसका वध ही नहीं है, जो अजन्मा है, जो अविनाशी है, जो अविकारी है, जिसमें कोई विकार नहीं है, तो उसके लिए चिंता क्यों कर रहा? और उस, तुम्हारी चिंता व्यर्थ है, झूठी है। न तुम सोच तुम्हारे हंसी, इसलिए तुम्हारा उसमें कोई अधिकार नहीं है।
आगे भगवान कह रहे अर्जुन को, स्वधर्म अपि चावेच्छा न विकम्पितुम अर्हसि, धर्म्यात ही युद्धाश्रेया अन्यत् क्षत्रियस्य न विद्यते। भगवान कहते हैं, अपने धर्म को देखकर भी तू भय करने योग्य नहीं है, यानी तुझे भय नहीं करना चाहिए, क्योंकि क्षत्रिय के लिए धर्मयुक्त युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्याणकारी कर्तव्य नहीं है। भगवान अर्जुन को कह रहे, अर्जुन तुम क्षत्रिय हो और क्षत्रिय होने के नाते ये तुम्हारा धर्म है, ये तुम्हारा कर्तव्य है, ये सुधर्म है कि अपने धर्म के लिए, न्याय के लिए, कानून व्यवस्था के लिए अपराधी को, आतताई को दंड देना, और जहाँ ऐसा युद्ध की स्थिति हो युद्ध करना, ये धर्म है, ये तुम्हारा सुधर्म है। और वो सुधर्म तुम्हारे सामने है, तुम अपने सुधर्म से क्यों पलायन कर रहे? सिर्फ मोह इसलिए क्योंकि मेरे हैं, क्योंकि भगवान जानते हैं कि अर्जुन ने सदा युद्ध किए और अर्जुन का धर्म है युद्ध। अर्जुन है क्षत्रिय, और एक क्षत्रिय एक धर्म के लिए, स्वधर्म के लिए सुधर्म है अर्जुन का युद्ध। अर्जुन, अर्जुन गांडीव जिसकी पहचान है, युद्ध जिसके लिए खेल है, और न्याय व्यवस्था पुरुष के लिए जिसने आज तक इतने युद्ध किए हैं, और वही अर्जुन पलायन कर रहा है, अपने स्वधर्म से च्युत हो रहा है। तो भगवान कहते हैं अर्जुन तेरे लिए ठीक नहीं है। आगे के श्लोक में भगवान बता दे किस तरह से स्वधर्म में युद्ध करना तेरे लिए श्रेयकर है, क्योंकि इस स्वधर्म में, स्वधर्मे निधनम श्रेया पर धर्मो भय, स्वधर्म में तुम्हारी मौत भी होती है तो तुम्हारे लिए स्वर्ग है, तुम्हारे लिए यश है, तुम्हारे लिए कीर्ति मिलेगी। और अगर पलायन करोगे अकीर्ति मिलेगी, अस्वर्ग मिलेगा, नरक मिलेगा। तो अगले श्लोक में भगवान ये बातें कर रहे हैं। अब इस, इन दोनों श्लोकों को कल हम लेंगे। आज कथा को यहीं विराम देते हैं। मेरा सभी को बहुत बहुत प्रणाम। हरिओम।